अब आज का गिर्म कुछ ऐसा ऐसा गया मेरी इक पुर्णी क्लाइंट मेरे पास थ्रेडिंग करवाने के लिए आये थी इंदा मेरे दिखिक में तो एक ये जेलो जैंट में आपोस बड़ करेंगे करेंगे अर फिर इस तरीके से वाल एक पास प्राइब करेंगे क्या जुट्वार्ण। कर दो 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 हुआ है अभी अभी मैं थोड़ी सी सब्जी भगेरा लेके आई हूँ तो बैंगन लेके आई हूँ एक मिनिट दिखाती हूँ आपको मैंने हाफ केजी जो है शेंगदाना लाया है ग्राउन नट्स फिर यह ऐसे दो बैंगन लाया है दो बैंगन और टमाटर लाय है एक किलो मुझे दस रुपए में दे है तो वो और लेसन तो यह सब अभी अभी लेके आई हूँ और अभी कल की कुकिंग के लिए कुकिंग का प्री प्रिपरेशन करना पड़ता है तो वो करूंगी यह नहीं लसुन को छील के रखना पड़ेगा मुझे बहुत उकड़ते हैं तो लसुन को छील के रखना पड़ता है ताकि जो हम कुकिंग करते हैं तो उस टाइम ज्यादा देट ना लगे यानि इस वज़े से तो अभी मैं वही काम करने वाली हूं तो चलो स्टार्ट करते हैं हां और यह आज मैंने न्यू नेल पेंट लगा है न्यू नेल पेंट एंड न्यू लिप्स्टिक कैसी है दो अए तो ये लसुन में अभी छील के रब दूगी यारी रब खीज बाव'? बोच बुछ सकतम हाँ खुझ से खुछ तो हुख पुछ हुख कुछ झाल झाल को ये जो शीन की बैक रइसी में भी टमाटर रख दूगे लिया टücken सकती हाएख टो आर विया थवा लिएक लिया नुपार जा है भonst achणी अबडर मोच्ट्अपोच का राइछ मैंने अगें ये लसुन की चटनी जो है वो बना के रखी है तो इसकी रेसिपी बहुत टेस्टी और यमी बनी है और अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो व्यूटी हेल्थ कुकिंग टिप्स चैनल पे मैंने इसकी रेसिपी डीटेल में शेयर की है तो चाहिए तो देख लेना यहे चटनी यह आप खाकरे के साथ खा सकते है रोटी के साथ खा सकते है बाकरी के साथ खा सकते है या फिर आइसी भी खाएंगे तो भी अच्छी लगेगी क्यूंकि इसमें है जीरा थोड़ा सा जीरा लसुन शेंगदान ग्राउंड नट्स तो बहुत ही टेस्टी और यमी लगती है यह अर्णिण साथ बहुत है जीरा था जोड़ार थाएंगे लगती है औराँल प्षेसे दो प्षेसे झाल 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 झाल